इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि इलाहाबाद में दोस्तों हम KYC कैसे करेंगे दोस्तों। allahabad bank में दोस्तों जाके दोस्तों हम आधार कार्ड और पैन कार्ड दे के KYC आसानी से कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बताएंगे कि allahabad bank में दोस्तों KYC form को कैसे भरते हैं और उसके बाद कैसे हम सबमिट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कुछ निर्देश दिए गए हैं तो ध्यान से पढ़ लीजिए। यहाँ पे बोला गया है जो मार्क किया हुआ है स्टार से उसे भरना ज़रूरी है। और दोस्तों इंग्लिश के ब्लॉक लेटर से ही इसे भरना है, यहाँ साफ लिख दिया गया है। डेट ऑफ बर्थ में दोस्तों डेट, मंथ, फिर ईयर लिखना है आपको। ये सब इंट्रोडक्शन है दोस्तों, आपको देख के ही भरना है। तो चलिए दोस्तों मैं तो आपको इसी तरह भी बता दूंगा। तो चलिए इसे फिलअप करते हैं। यहाँ पे दोस्तों KYC नंबर है, अकाउंट टाइप है दोस्तों, एप्लीकेशन नंबर है दोस्तों। ये बिल्कुल खाली छोड़ देना है। देखिए यहाँ साफ लिखा है फॉर ऑफिस यूज ओनली, तो यहाँ आपको एक भी फिलअप नहीं करना है दोस्तों। नीचे में आते हैं दोस्तों तो लिखा हुआ है नेम। यहाँ दोस्तों प्रीफिक्स है, प्रीफिक्स में जैसे श्री, मिस्टर ये सब लगाते हैं तो आप लगा सकते हैं, मगर दोस्तों मैं नहीं लगाता हूँ तो मैं नहीं लगाऊंगा इसमें। तो जो फर्स्ट नेम आपको वो लिख दीजिए, कैपिटल में ही लिखिए दोस्तों। यहाँ हो गया दोस्तों दीपेश। मेरा मिडिल नेम नहीं है दोस्तों, अगर आपका है जैसे दीपेश कुमार सिंह है तो यहाँ कुमार लिखिए, यहाँ सिंह लीजिए। लेकिन दोस्तों मैं सिर्फ दीपेश कुमार लिखता हूँ तो यहाँ हम कुमार कर देते हैं। हो गया दोस्तों दीपेश कुमार। यहाँ मेडन नेम दोस्तों, यानी आपका कोई पुकारू नाम है, लेडीज़ है तो दोस्तों शादी के बाद सरनेम चेंज हो जाता है, और कोई ऐसा कोई नाम है तो यहाँ पे आपको लिखना होगा, अगर है तब, नहीं तो दोस्तों इसे खाली छोड़ दें। यहाँ पे दोस्तों फादर नेम या पति का नाम, लेडीज़ है तो पति का नाम लिख दीजिए, जेंट्स है तो यहाँ अपना पिताजी का नाम लिख दीजिएगा दोस्तों। तो हम भी लिख दे रहे हैं दोस्तों। उसी तरह मिडिल नेम, लास्ट नेम जैसा है दोस्तों लिख दीजिएगा। उसके नीचे है दोस्तों डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है दोस्तों। यहाँ पे मंथ भरना है, यहाँ पे आपको ईयर लिख देना है जो भी आपका ईयर है। उसके बाद दोस्तों पैन कार्ड, यहाँ पैन कार्ड ज़रूर दे दीजिएगा दोस्तों। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो दोस्तों तब दोस्तों आपको फॉर्म सिक्सटी भरना होगा, लेकिन मेरे पास है दोस्तों तो यहाँ पे हम अपना पैन कार्ड नंबर दे देंगे दोस्तों। यहाँ आप भी अपना पैन कार्ड नंबर लिख दीजिएगा। नहीं है दोस्तों तो जल्द ही पैन कार्ड बना लीजिए। अगर पैन कार्ड बनाने में दोस्तों आपको किसी तरह का प्रॉब्लम है दोस्तों तो मुझे बता दीजिए किस तरह मैं पैन कार्ड बनाया जाता है, मैं इस पर एक वीडियो बना दूंगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे मांग रहा है आधार नंबर। अब देखिए दोस्तों UID करके यहाँ पे अनिवार्य कर दिया है। आपको दोस्तों आधार नंबर लिख देना है, जो भी आपका आधार नंबर है वो लिख देना है। जैसा मैंने पहले ही बोला कि आधार ज़रूर दे दीजिएगा। अगर नहीं है दोस्तों तो आप बात कर सकते हैं ब्रांच पे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अनिवार्य कर दिया गया है, हो सके वो आपका KYC ना करे। चलिए दोस्तों उसके बाद है जेंडर, तो जेंडर में मैं मेल हूँ, अगर फीमेल है तो यहाँ टिक मार दीजिएगा।
यहाँ पे दोस्तों मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा है कि नहीं है, मैं मैरिड हूँ, अगर अनमेरिड है तो यहाँ टिक मार देंगे वो। सिटीजन, तो यहाँ दोस्तों इंडियन है तो इंडियन में टिक कर देते हैं। रेसिडेंस स्टेटस इंडिविजुअल है दोस्तों, अगर नॉन इंडिविजुअल तो यहाँ कर दीजिए, फॉरेन है तो यहाँ कर दीजिएगा। ऑक्यूपेशन दोस्तों क्या काम करते हैं आप, एस सर्विसमैन, प्राइवेट सेक्टर, तो यहाँ प्राइवेट सेक्टर में दोस्तों, पब्लिक या गवर्नमेंट में तो यहाँ कर सकते हैं। सेल्फ एम्प्लॉय तो यहाँ कर सकते हैं दोस्तों। और बहुत सारे स्टूडेंट है तो यहाँ, हाउस वाइफ है तो यहाँ, बिजनेसमैन है तो यहाँ कर सकते हैं। मेरा प्राइवेट सेक्टर में जॉब है इसलिए यहाँ कर दिया। नीचे में बोल रहा दोस्तों टिक if applicable, नीचे में दोस्तों आपको ये खाली छोड़ देना, इसे भरने का कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पेज में चलते हैं। यहाँ दोस्तों मांग रहा प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी। देखिए यहाँ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी मांग रहा है दोस्तों, तो यहाँ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में क्या दे सकते हैं आप, passport, voter card, PAN card, driving licence, Aadhaar card, NREGA. जब दोस्तों मैंने आधार कार्ड दे ही दिया है तो यहाँ आधार कार्ड ही देंगे दोस्तों। अगर दोस्तों आप ड्राइविंग लाइसेंस दे रहे हैं तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक्सपायर कब होगा ये लिखना। उसी तरह दोस्तों पासपोर्ट अगर दे रहे हैं तो यहाँ पे एक्सपायर कब हो रहा वो डिटेल देना है। लेकिन दोस्तों आधार कार्ड में कोई डिटेल ऐसा नहीं है दोस्तों कि आपको एक्स्ट्रा देना होगा, जो आधार नंबर है बस वही दे दीजिए, उसके अलावा कुछ नहीं देना है। चलिए दोस्तों फिर है प्रूफ ऑफ एड्रेस। तो चलिए दोस्तों प्रूफ ऑफ आईडी मेरा हो गया, Aadhaar card. Proof of address में दोस्तों यहाँ पे क्या क्या है ये भी देख लीजिए। यहाँ पे दोस्तों रजिस्टर ऑफिस हो, पासपोर्ट हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो या आधार कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, नरेगा हो दोस्तों। तो यहाँ दोस्तों हम देंगे आधार कार्ड ही, ज़्यादा हम डिटेल नहीं देंगे, आधार कार्ड से ही मेरा दोनों मैच कर रहा है। अगर आपके पास आधार कार्ड से एड्रेस नहीं मैच कर रहा दोस्तों तो वोटर आईडी कार्ड भी दे सकते हैं, पासपोर्ट भी दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो आधार कार्ड में एड्रेस है सेम वही एड्रेस हमको लिखना है दोस्तों, जो आधार कार्ड में एड्रेस है, जो एड्रेस हमने प्रूफ दिया सेम वही एड्रेस लिखना है। अगर दोस्तों आपको परमानेंट एड्रेस अलग है तो इसका भी प्रूफ मांगेंगे और आप इसे भी दे सकते हैं, लेकिन सेम है तो यहाँ मेरा सेम है तो यहाँ सिर्फ टिक कर दिए, सेम जैसा करेंट है वैसा परमानेंट है। चलिए दोस्तों इतना करने के बाद चलते हैं नेक्स्ट पेज में। यहाँ पे आपको पूरा एड्रेस लिखना होगा दोस्तों। सेफ्टी के रीजन से मैंने ये खाली छोड़ दिया, आपको पूरा फिलअप करना होगा एड्रेस। चलिए नेक्स्ट पेज में चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे है दोस्तों कॉन्टैक्ट डिटेल, तो यहाँ पे दोस्तों अपना मोबाइल नंबर दे देना है। यहाँ पे दोस्तों अपना मोबाइल नंबर दे देना है, जो भी मोबाइल नंबर है आप यहाँ फिलअप कर दीजिएगा जो बैंक से रजिस्टर है। यहाँ पे दोस्तों ईमेल आईडी भी अपना दे देना है। अगर दोस्तों आप नेट बैंकिंग चाहते हैं तो ईमेल आईडी दे दीजिएगा, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, ज़रूरत नहीं है। यहाँ मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी।
चलिए दोस्तों उसके बाद नीचे चलते हैं, डिटेल ऑफ रिलेशन पर्सन। यहाँ पे दोस्तों डिटेल ऑफ रिलेशन पर्सन, इसे बिल्कुल खाली छोड़ देना दोस्तों, इसे कुछ नहीं भरना है दोस्तों। यहाँ रिमार्क है, कुछ बताना है तो यहाँ भर सकते हैं, तो इसे भी खाली छोड़ देना दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों जैसा बैंक में साइन है बिल्कुल वैसा ही साइन कर दीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको डेट लिखना है, जितना तारीख को आप फॉर्म भर रहे हैं उसको डेट लिखिएगा। यहाँ पे दोस्तों प्लेस है, जिस एरिया से आप भर रहे हैं वो प्लेस लिख देना है दोस्तों। इतना करने के बाद दोस्तों आपका KYC पूरा होता है दोस्तों। दोस्तों चलते हैं फर्स्ट पेज में। यहाँ पे आपको दोस्तों फोटो साट देना है और दोस्तों यहाँ अक्रॉस साइन मारना है, यानी दोस्तों आधा फोटो में आधा फॉर्म में ऐसा साइन मारना है दोस्तों। अक्रॉस साइन मारिएगा, आधा फोटो में जाए आधा फॉर्म में जाए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का दोस्तों जेरोक्स रख लीजिएगा। उसके नीचे दोस्तों सेल्फ अटेस्टेड यानी अपने आप को साइन कर दीजिएगा जेरोक्स में दोस्तों। ओरिजिनल दोस्तों आधार कार्ड पैन कार्ड भी अपने साथ रख के तो बैंक वाले ओरिजिनल को देखते हैं और जेरोक्स को रख लेते हैं। और दोस्तों आपका KYC एक से दो दिन में हो जाता है। अगर दोस्तों आपको KYC के कारण बैंक में अकाउंट बंद है, क्लोज है, तो दोस्तों एक से दो घंटे में ही आपका अकाउंट ओपन हो जाता है दोस्तों, चालू कर सकते हैं, आप लेन देन कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट बंद है तो रिक्वेस्ट कीजिए कि मेरा अकाउंट ओपन कर दीजिए, अब मैंने KYC fill up कर दिया है तो वो चालू कर देते हैं। मुझे आशा है दोस्तों allahabad में KYC करने में आपको किसी तरह का परेशानी नहीं होगा दोस्तों, लेकिन फिर भी किसी तरह का परेशानी हो रहा तो कमेंट कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।